हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपके अपने YouTube channel Grow Up Traders पर। फ्रेंड्स, यहाँ पर हम एनालाइज करने वाले हैं बैंक निफ्टी और nifty fifty को कि मंडे के सेशन में कैसा परफॉर्म कर सकते हैं और कौन कौन से लेवल जो है वो हमें देखने को मिल सकते हैं अप साइड के लिए और डाउन साइड के लिए। सो फ्रेंड्स, इस वीडियो में बने रहिए और जो लोग इस चैनल पर नए हैं चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें। और फ्रेंड, नेक्स्ट वीक मैं आपके लिए एक ऐसी वीडियो लेकर आने वाली हूँ जिससे आपकी learning और भी ज़्यादा स्ट्रांग होने वाली है, क्योंकि उस वीडियो में मैं आपको बिल्कुल लाइव रिकॉर्ड करके बताऊंगी कि जब मैं कोई ट्रेड लेती हूँ, यानी कि कोई भी मैं स्ट्राइक प्राइस चूज़ करती हूँ या बैंक निफ्टी में ट्रेड करती हूँ, तो किस तरह से मैं वहाँ पर बिल्कुल लाइव एनालिसिस करती हूँ, क्या-क्या चीज़ें मैं देखती हूँ वहाँ पर और कौन सा मैं स्ट्राइक प्राइस चूज़ करती हूँ, कितने पॉइंट का स्टॉप लॉस लेती हूँ, कितने पॉइंट का टारगेट लेती हूँ, ये सारी चीज़ें मैं आपको उस वीडियो में बताने वाली हूँ और बहुत जल्द वो वीडियो आपके लिए मैं लेकर आने वाली हूँ, तो वीडियो का करिए इंतज़ार। और फिलहाल हम देख लेते हैं कि मंडे को बैंक निफ्टी किस तरह से परफॉर्म कर सकती है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपना एनालिसिस। तो फिर यहाँ पर देखिए बैंक निफ्टी जो है इस लेवल को ब्रेक नहीं कर पा रहा है। ऊपर से जो हमारे पास रेजिस्टेंस है यहाँ पर मैं इसको सेट कर देती हूँ, यहाँ पर ये लेवल यानी कि 39,500 के ऊपर यहाँ पर क्लोजिंग नहीं मिल पा रही है। मार्केट ने दो बार यहाँ पर जो है ब्रेक करने की कोशिश करी लेकिन ब्रेक नहीं कर पा रहा। और डाउन साइड से हमारे पास जो लेवल है यहाँ पर 38,500 का सपोर्ट है यहाँ पर। तो यहाँ पर देखिए मार्केट काफ़ी दिनों से इसी रेंज के अंदर मूव कर रहा है और यहाँ पर इसने जो है ब्रेक करने की कोशिश करी लेकिन ब्रेक नहीं कर पाया, डाउन साइड मूव दिया। उसके बाद काफ़ी दिन यहाँ पर देखिए फिर से इसी रेंज के अंदर फंस गया और उसके बाद यहाँ पर फ्राइडे के दिन गैप अप ओपन किया लेकिन फिर से इसी यहाँ पर इस लेवल को ब्रेक नहीं कर पाया, यानी क्लोजिंग नहीं मिल पाई और फिर से जो यहाँ पर मूव मिला वो हमें डाउन साइड देखने को मिला और जो हमें हमारी जो क्लोजिंग मिली है वो मिली है 39,300 के लेवल पर। अब यहाँ पर मार्केट अगर मंडे को निकलता है, यानी कि अगर यहाँ पर क्लोजिंग मिल जाती है मंडे को इस लेवल के ऊपर, तो फिर यहाँ पर हमारे पास जो टारगेट देखने को मिल सकते हैं तो 40,500 का लेवल हमें यहाँ पर देखने को मिल सकता है अप साइड में। अगर यहाँ पर इस लेवल के नीचे क्लोजिंग मिलती है फ्रेंड, अगर मार्केट डाउन आता है और यहाँ पर इस लेवल के नीचे क्लोजिंग मिल जाती है 38,500 के नीचे, तो फिर यहाँ पर हमारे पास 37,500 का लेवल, इस लेवल तक टारगेट हम अपने जो है डाउन साइड के लिए देख सकते हैं। अभी काफ़ी दिन से मार्केट देखिए इसी रेंज के अंदर मूव कर रहा था, यहाँ पर इसने एक रेंज बना लेती यहाँ पर और फ्राइडे के दिन इसने इस लेवल को ब्रेक कर दिया, यानी गैप अप ओपन किया, लेकिन जो है यहाँ पर इस 39,500 को जो है 39,500 के ऊपर क्लोजिंग नहीं मिल पाई, यहाँ से रिजेक्शन फेस किया और डाउन साइड मूव दिया। तो हमारे पास इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस यहाँ पर ये लेवल है 39,500 का लेवल ध्यान रखिएगा, यानी 39,550 का लेवल और डाउन साइड यहाँ पर ये सपोर्ट 38,500 का लेवल। यहाँ पर या तो ये लेवल ब्रेक हो तो हमें अपसाइड एक अच्छा टारगेट देखने को मिल सकता है यहाँ तक, और अगर डाउन साइड की तरफ इस लेवल को ब्रेक करता है तो डाउन साइड की तरफ हमारे पास ये लेवल यहाँ पर इस लेवल तक सपोर्ट ले सकता है। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर फ्रेंड इस पर पहले मैं यहाँ पर रिमूव कर दूँ, एक सेकंड, ये इसे मैं रिमूव कर देती हूँ पहले इन, इन्हें। तो यहाँ पर देखिए अगर मार्केट इस लेवल के ऊपर निकलता है, इस लेवल के ऊपर निकल जाता है और यहाँ पर कुछ इस तरह से प्राइस एक्शन बनाते हुए जाता है, तो जो हमारा ट्रेंड होगा यहाँ पर कंफर्म हो जाएगा कि यहाँ पर जो ट्रेंड इसका चल रहा है अब ये चेंज हो चुका है। यहाँ पर जो हमारा ट्रेंड होगा वो कंफर्म हो जाएगा कि ट्रेंड जो है वो हमारा अप ट्रेंड की तरफ को मूव हो गया है। लेकिन अगर यहाँ पर ये लेवल ब्रेक हो जाता है, अगर यहाँ पर लेवल ब्रेक हो जाता है तो यहाँ पर देखिए मार्केट कुछ इस तरह से यहाँ पर ये डबल टॉप बनाकर ये डाउन साइड तरफ को मूव करता है। अगर इस तरह से मूव करता है यानी इस लेवल से रिजेक्शन फेस करता है और डाउन साइड तरफ को आता है और इस लेवल के नीचे क्लोजिंग मिल जाती है, तो यहाँ पर देखिए यहाँ पर ये पैटर्न बना रहा है एम पैटर्न, तो इस लेवल तक जो है हमें टारगेट जो है देखने को मिल सकते हैं। तो इन चीज़ों को फ्रेंड ध्यान रखिएगा कि जहाँ पर प्राइस एक्शन जो बन रहा है अभी तो यहाँ पर ये हायर हाइस का बना रहे हैं, यानी कि यहाँ पर देखिए यहाँ पर इसने ये हाई बना लिया है और मार्केट जो है इसी लेवल के आसपास है। अगर ये ऊपर निकलता है तो ये जो इसका हाई होगा ये ब्रेक हो जाएगा। अगर ये डाउन आता है तो यहाँ पर ये फिर से इस, अगर ये सपोर्ट ब्रेक होगा तो यानी कि इसने जो ये लो बनाया हुआ है अगर ये ब्रेक होगा तो फिर डाउन साइड के लिए हमारे पास यहाँ कंफर्मेशन हो जाएगा कि मार्केट यहाँ पर ये एम पैटर्न बनाकर मूव कर रहा है डाउन साइड के लिए। तो काफ़ी अच्छा मूवमेंट हमें देखने को मिल सकता है अप साइड के लिए अगर ये लेवल ब्रेक हो जाता है, क्योंकि यहाँ पर ये कंसोलिडेट करने के बाद इसने ब्रेकआउट किया है। और अगर यहाँ पर क्लोजिंग मिल जाती है 39,550 के ऊपर तो हमें अच्छे मूवमेंट अपसाइड देखने को मिल सकते हैं। तो चलिए देख लेते हैं 15 मिनट के टाइम फ्रेम पर कि 15 मिनट के टाइम फ्रेम पर मंडे को हमें क्या टारगेट देखने को मिल सकते हैं। इन्हें मैं रिमूव कर दूँ, यहाँ पर चार्ट को सेट कर लेती हूँ। तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड जो हमारे पास इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस है, मैं यहाँ पर सारी चीज़ें आपको ड्रॉ करके दिखा देती हूँ। तो इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस हमारे पास यहाँ पर ये लेवल होगा, यहाँ पर ये इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस है जहाँ पर मैं एक तरीके से जोन को ड्रॉ कर देती हूँ। तो ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट जोन हो गया, रेजिस्टेंस जोन। तो ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस जोन है यहाँ पर ये। और डाउन साइड से जो हमारे पास इंपॉर्टेंट सपोर्ट है, तो सपोर्ट का जो लेवल है यहाँ पर ये इंपॉर्टेंट सपोर्ट है, यहाँ पर मैं ड्रॉ कर देती हूँ। तो सपोर्ट के लिए भी हमारे पास यहाँ पर ये जोन है। जोन का मतलब फ्रेंड ये है कि मार्केट जो है इस जोन के अंदर से कहीं से भी सपोर्ट ले सकता है किसी भी लेवल से, और अप साइड से यहाँ से इस लेवल से कहीं से भी जो है रिजेक्शन फेस कर सकता है और डाउन साइड तरफ को मूव कर सकता है। तो यहाँ पर देखिए यहाँ पर मार्केट इसी जोन के अंदर फ्राइडे के दिन मूव किया इस रेंज के अंदर, और यहाँ पर अगर फ्राइडे के दिन अगर आप देखेंगे तो मार्केट इस लेवल को ब्रेक नहीं कर पाया और यहाँ पर डाउन साइड मूव तो दिया, यानी कि यहाँ पर देखिए डाउन साइड आया लेकिन इस लेवल से जो है यहाँ पर जो है रिजेक्शन फेस किया और फिर से यहाँ पर मूवमेंट दिया अप साइड के लिए। सेकेंड टाइम यहाँ पर आया और अपने हाई को यहाँ पर ब्रेक तो किया, लेकिन अगर आप देखेंगे इसने ब्रेक करने की कोशिश करी लेकिन यहाँ पर जो है सस्टेन नहीं कर पाया और फिर से हमें डाउन साइड का मूव मिला इस लेवल तक। तो इंपॉर्टेंट हमारे पास ये रेजिस्टेंस है और इंपॉर्टेंट यहाँ पर ये सपोर्ट है। अब यहाँ पर देखिए मंडे को अगर मार्केट यहाँ पर इस रेंज के अंदर ओपन हो जाता है, ओपन होने के बाद अगर ये डाउन साइड तरफ को मूव करता है और फिर देखिए यहाँ पर आपके लिए जो इंपॉर्टेंट चीज़ है वो ये है कि यहाँ पर इस लेवल के नीचे पंद्रह मिनट की कैंडल यहाँ पर क्लोज करती है तभी हम यहाँ पर डाउन साइड के टारगेट देख सकते हैं। तो डाउन साइड की तरफ यहाँ पर जो हमारे पास टारगेट होंगे तो यहाँ पर थर्टी नाइन थाउजेंड का लेवल है यहाँ पर एक तो सबसे पास में तो यहाँ पर इस लेवल तक फर्स्ट टारगेट होगा हमारा 39,000 का लेवल, ये हमारा फर्स्ट टारगेट होगा। सेकंड टारगेट फिर हम यहाँ पर इस लेवल तक भी देख सकते हैं डाउन साइड के लिए। तो यहाँ पर 38,850 के आसपास का यहाँ पर टारगेट हमें डाउन साइड देखने को मिल सकता है। तो ये हमारा यहाँ पर फर्स्ट टारगेट होगा। सेकंड टारगेट हम यहाँ पर इस लेवल तक देख सकते हैं डाउन साइड के लिए। और यहाँ पर अगर फ्रेंड मार्केट अप साइड तरफ को मूव करता है तो देखिए अप साइड की तरफ अगर मूव करता है तो यहाँ पर इस लेवल से रिजेक्शन फेस कर सकता है, रिजेक्शन फेस कर सकता है यहाँ पर इस जोन से, और फिर से हमें डाउन साइड का मूव मिल सकता है क्योंकि यहाँ पर 39,500 का लेवल है। तो प्रॉपर क्लोजिंग मिलती है यहाँ पर फ्रेंड, अगर मार्केट अप साइड तरफ को मूव करता है और यहाँ पर प्रॉपर क्लोजिंग मिल जाती है हमें, यानी 15 मिनट की कैंडल अगर यहाँ पर क्लोज मिल करती है तब हम यहाँ पर अप साइड के टारगेट देख सकते हैं। तो अप साइड की तरफ हमारे पास जो यहाँ पर टारगेट होंगे फ्रेंड अप साइड के लिए देखिए यहाँ पर हंड्रेड हंड्रेड पॉइंट्स के आपको यहाँ पर टारगेट देखने पड़ेंगे। एक सेकेंड, तो अप साइड हमारे पास यहाँ पर जो टारगेट निकल कर आएंगे तो यहाँ पर 39,700 के आसपास का टारगेट होगा यहाँ पर, और उसके बाद यहाँ पर 39,800 का लेवल है, यानी कि आपको यहाँ पर हंड्रेड हंड्रेड पॉइंट्स के जो टारगेट होंगे वो आपको यहाँ पर देखने को मिल सकते हैं अगर यहाँ पर 39,550 का लेवल ब्रेक होता है। तो यहाँ पर ये हमारा टारगेट होगा फर्स्ट टारगेट। सेकंड टारगेट फिर हम यहाँ पर इस लेवल तक देख सकते हैं 39,800 के आसपास का लेवल हो सकता है अगर यहाँ से मार्केट अपसाइड तरफ को मूव करता है। अब यहाँ पर देखिए मार्केट अगर गैप अप ओपन हो जाता है फ्रेंड, देखिए क्लोजिंग कहाँ मिली है, 39,370 पर क्लोजिंग मिली है यहाँ पर। देखिए अगर मार्केट यहाँ पर ओपन हो जाता है, अगर गैप अप ओपन हो जाता है यहीं पर, अगर यहाँ पर ओपन हो जाता है फ्रेंड तो यहाँ पर अगर ये साइडवेज रहता है यानी कुछ टाइम स्पेंड करता है, स्पेंड करने के बाद अगर ये ब्रेकआउट करेगा अपसाइड तो अपसाइड फिर हमें यहाँ पर अच्छे टारगेट देखने को मिल सकते हैं। तो टारगेट यहाँ पर हमारे पास ये 40,000 के आसपास का लेवल है, तो यहाँ तक का भी टारगेट दिखा सकता है ये अपसाइड के लिए, क्योंकि फ्रेंड देखिए मार्केट है किसी भी तरह से बिहेव कर सकता है और कितने पॉइंट का अपसाइड या फिर डाउन साइड मूव कर सकता है। तो यहाँ पर अगर अपसाइड यानी कि गैप अप ओपन होता है और यहाँ पर ओपन होने के बाद कुछ टाइम स्पेंड करे उसके बाद अगर ये ब्रेकआउट करेगा तभी हम यहाँ पर अपसाइड के इस लेवल तक टारगेट देख सकते हैं। और डाउन साइड की तरफ फ्रेंड अगर ब्रेक करता है यानी कि पहली यहाँ पर पहली पंद्रह मिनट की कैंडल अगर इस लेवल के नीचे क्लोज कर देती है, अगर पहली पंद्रह मिनट की कैंडल अगर इस, इसके लेवल इस लेवल के नीचे क्लोज कर देती है तो फिर से हम यहाँ पर डाउन साइड के इस लेवल तक टारगेट अपने देख सकते हैं बैंक निफ्टी में। अब हम बात करें यहाँ पर गैप डाउन की, तो देखिए मार्केट अगर यहाँ पर गैप डाउन ओपन हो जाता है, यानी कि अगर सपोज करिए मार्केट यहाँ पर इस लेवल पर ओपन हो जाता है थर्टी नाइन थाउजेंड के लेवल पर, तो यहाँ पर थोड़ा सा आपको वेट करना होगा प्राइस एक्शन का कि मार्केट यहाँ पर कंसोलिडेट करे, उसके बाद यहाँ पर कंसोलिडेट करने के बाद फ्रेंड अगर ये जिस तरफ को भी ब्रेकआउट करेगा तो एक अच्छा टारगेट हमें देखने को मिल सकता है। अगर ये यहाँ पर कंसोलिडेट करेगा, अगर ये अपसाइड तरफ को मूव करेगा तो इस लेवल तक हमें टारगेट देखने को मिल सकता है। फर्स्ट टारगेट thirty nine thousand two hundred के आसपास का होगा। सेकंड टारगेट फिर यहाँ पर अगर इसको भी ब्रेक करता है तो फिर सेकंड टारगेट यहाँ पर इसका जो इसने जो क्लोजिंग करी है थर्टी नाइन थाउजेंड यहाँ पर 70 के आसपास का ये हमारा यहाँ पर नेक्स्ट टारगेट होगा। अगर कंसोलिडेट करता है और डाउन साइड की तरफ को ब्रेक करता है तो फिर से हमें यहाँ पर ये टारगेट देखने को मिल सकता है, और ये भी अगर ब्रेक होगा तो फिर यहाँ पर हमारे पास ये लेवल देखने को मिल सकता है डाउन साइड के लिए, यानी कि 38,600 का फिर हम यहाँ पर टारगेट देख सकते हैं। और सबसे ज़्यादा ज़रूरी फ्रेंड है आपको प्राइस एक्शन देखना। अगर मार्केट गैप डाउन ओपन होता है, गैप डाउन ओपन होने के बाद अगर यहाँ पर कंसोलिडेट करता है और जिस तरफ को भी ब्रेक करें तो फिर वहाँ पर आप उस उस साइड का आप यहाँ पर ट्रेड प्लान कर सकते हैं। और प्राइस एक्शन देखना बहुत ज़रूरी है कि प्राइस एक्शन क्या बना रहा है। तो फ्रेंड ये था मेरा एनालिसिस बैंक निफ्टी के लिए। चलिए अब हम देख लेते हैं nifty fifty को। सो फ्रेंड यहाँ पर हम देख लेते हैं nifty fifty को। तो nifty fifty देखिए काफ़ी अच्छा मूव कर रही है यहाँ पर, और यहाँ पर देखिए अभी तक इसने ये रिजेक्शन फेस किया था और यहाँ पर इसी लेवल के आसपास है, यानी कि अब यहाँ पर अगर इस लेवल को ब्रेक करता है तो यहाँ पर अपसाइड के टारगेट हमें देखने को मिल सकते हैं। तो ये हमारे लिए रेजिस्टेंस का लेवल है, और यहाँ पर जो इंपॉर्टेंट सपोर्ट है यहाँ पर ये लेवल हमारे लिए इंपॉर्टेंट सपोर्ट का लेवल है, यहाँ पर ये लेवल। तो यहाँ पर ये हमारे पास इंपॉर्टेंट सपोर्ट का लेवल है और ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस है। और यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो ये काफ़ी अच्छा प्राइस एक्शन बना रही है। यहाँ पर डाउन आई, इसने अप मूव दिया और यहाँ पर ये देखिए, तो यहाँ पर इसका जो ट्रेंड है, यहाँ पर ये देखिए ट्रेंड भी हमारा जो है यहाँ पर ट्रेंड चेंज है, लेकिन अभी यहाँ पर कंफर्मेशन नहीं है। जब तक यहाँ पर ये लेवल ब्रेक नहीं होता है, ब्रेक होने के बाद यहाँ पर क्लोजिंग नहीं मिलती है, क्लोजिंग मिलने के बाद ये अगर प्राइस एक्शन नहीं बनाता तब तक हम यहाँ पर कंफर्मेशन नहीं है हमें कि यहाँ पर इसका जो ट्रेंड है वो पूरा चेंज हो चुका है। तो अगर यहाँ पर लेवल निकलता है फ्रेंड, इस लेवल के ऊपर क्लोजिंग मिल जाती है तो हमें यहाँ पर जो हमारे टारगेट होंगे तो अप साइड यहाँ पर हमें जो टारगेट देखने को मिल सकते हैं, तो इस लेवल तक भी हमें यहाँ पर जो हमारे टारगेट होंगे इस लेवल तक हमें देखने को मिल सकता है। यहाँ पर ये लेवल, तो इस लेवल तक हमें टारगेट देखने में टारगेट देखने को मिल सकते हैं सेवनटीन थाउजेंड यानी कि एटीन थाउजेंड का लेवल है आसपास। तो इस लेवल तक हमें टारगेट जो है दिखा सकता है एटीन थाउजेंड के लेवल तक। और यहाँ पर क्लोजिंग मिलती है और ये प्राइस एक्शन बनाते हुए ये मूव कर रहा है अपसाइड के लिए। अगर यहाँ पर देखिए डाउन साइड की तरफ को आना है तो देखिए यहाँ पर ये ट्रेंड लाइन है फ्रेंड, यहाँ पर ये ट्रेंड लाइन है और यहाँ पर ये लेवल है। तो सेवनटीन थाउजेंड के आसपास का लेवल है यहाँ पर। इस लेवल के नीचे अगर निकलता है और इस लेवल के नीचे क्लोजिंग मिल जाती है तो फिर डाउन साइड के लिए हमारे पास यहाँ पर ये लेवल है, यानी कि sixteen thousand six six hundred के आसपास का यहाँ पर जो है टारगेट हमें डाउन साइड देखने को मिल सकता है। तो इस चीज़ को यहाँ पर ध्यान रखिएगा डाउन साइड के लिए। तो यहाँ पर ये डाउन साइड तरफ को मूव कर सकता है। और यहाँ पर देखिए जो प्राइस एक्शन बन रहा है, अगर इस लेवल के नीचे निकलेगा तो यहाँ पर ये यहाँ पर ये एम पैटर्न भी बना सकता है, यानी कि यहाँ पर डबल टॉप ये बनाकर ये डाउन साइड तरफ वो मूव कर सकता है। जैसे कि मैंने अभी आपको बैंक निफ्टी में बताया था, सेम उसी के जैसे यहाँ पर भी मूवमेंट हमें निफ्टी में भी देखने को मिल सकती है और निफ्टी में भी सेम वैसे ही प्राइस एक्शन भी बन रहा है। तो इन चीज़ों को फ्रेंड ध्यान रखिएगा, इंपॉर्टेंट लेवल है यहाँ पर seventeen thousand four hundred thirty seven का लेवल है। अगर इसके ऊपर निकलता है, क्लोजिंग मिलती है, तब हम यहाँ पर अपसाइड के एटीन थाउजेंड के आसपास का टारगेट हम देख सकते हैं अपसाइड में। अगर डाउन साइड तरफ को ये मूव करता है, यानी कि थर्टीन सेवनटीन थाउजेंड का लेवल अगर ब्रेक करता है डाउन साइड की तरफ, तो सेवेंटी सिक्सटीन थाउजेंड सिक्स हंड्रेड का लेवल हमें देखने को मिल सकता है डाउन साइड की तरफ। और नेक्स्ट फिर यहाँ पर नेक्स्ट फिर हम यहाँ पर इस लेवल तक भी देख सकते हैं, 16,300 के आसपास का भी टारगेट हमें डाउन साइड की तरफ वो ये दिखा सकता है। तो इन लेवल्स को फ्रेंड ध्यान रखिएगा। चलिए अब हम देख लेते हैं 50 मिनट के टाइम फ्रेम पर कि 50 मिनट के टाइम फ्रेम पर हमें मंडे को क्या लेवल्स देखने को मिल सकता है nifty fifty में। तो सबसे पहले मैं इन्हें रिमूव कर देती हूँ और उसके बाद यहाँ पर देखती हूँ। तो फ्रेंड यहाँ पर देखिए मार्केट यहाँ पर gap down sorry gap up open हुआ। गैप अप ओपन होने के बाद इसने जो है रिजेक्शन फेस किया यहाँ पर इस लेवल से। यहाँ पर ये इंपॉर्टेंट लेवल है हमारे लिए, इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस यानी 17,350 का लेवल। गैप डाउन ओपन हुआ, अपसाइड मूव दिया, यहाँ से जो है रिजेक्शन फेस किया। रिजेक्शन फेस होने के बाद यहाँ पर देखिए काफ़ी अच्छे इसने प्राइजेक्शन बनाया। प्राइजेक्शन बनाते हुए इसने डाउन साइड का मूव दिया। यहाँ पर ये लेवल भी ब्रेक हुआ और यहाँ पर और जो हमारा प्राइजेक्शन था वो भी कंफर्म हो गया कि मार्केट यहाँ पर डाउन साइड तरफ को मूव कर रहा है और यहाँ पर इस लेवल तक हमें टारगेट देखने को मिला। तो इंपॉर्टेंट यहाँ पर जो सपोर्ट का लेवल है, यहाँ पर एक सेकंड पहले मैं इसको रिमूव कर दूँ। तो इंपॉर्टेंट यहाँ पर जो सपोर्ट है और जो हमारे पास इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस है, तो इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस यहाँ पर ये लेवल है और इंपॉर्टेंट जो सपोर्ट है यहाँ पर ये लेवल है। तो देखिए अब यहाँ पर मार्केट अगर इस लेवल को ब्रेक करता है, यानी यहाँ पर कहीं पर ओपन हो जाता है, ओपन होने के बाद अगर ये डाउन साइड तरफ को मूव करता है और इस लेवल के नीचे क्लोजिंग मिल जाती है 17,169 के नीचे यहाँ पर क्लोजिंग मिल जाती है, तो फिर हम यहाँ पर डाउन साइड के टारगेट देखेंगे। तो डाउन साइड की तरफ हमारे पास जो टारगेट निकल कर आ रहा है फ्रेंड, तो यहाँ पर एक छोटा सा टारगेट है, यहाँ पर ये लेवल, यहाँ पर ये लेवल 17,180 18 का लेवल होगा। ये हमारा फर्स्ट टारगेट होगा डाउन साइड के लिए। सेकंड टारगेट फिर हम यहाँ पर कहीं ना कहीं इस लेवल तक भी देख सकते हैं, एक छोटा सा यहाँ पर ये लेवल 17,075 का यहाँ पर लेवल हम देख सकते हैं डाउन साइड के लिए। और ये भी ब्रेक होता है तो नेक्स्ट टारगेट यहाँ पर 17,037 के आसपास का टारगेट होगा। तो ये हमारे यहाँ पर डाउन साइड के टारगेट हो गए फ्रेंड। ये हमारा फर्स्ट टारगेट होगा, सेकंड टारगेट यहाँ पर ये लेवल होगा और उसके बाद नेक्स्ट यहाँ पर ये लेवल होगा। अब देखिए मार्केट ने यहाँ पर सपोर्ट लिया हुआ है यहाँ पर इस लेवल से, तो अगर ये अपसाइड तरफ को मूव करता है तो अप साइड की तरफ ये मूव करता है तो यहाँ पर देखिए जो इंपॉर्टेंट यहाँ पर लेवल है यहाँ पर, तो मार्केट अगर ये इस लेवल को ब्रेक करता है, यानी निफ्टी अगर इस लेवल को ब्रेक करती है 17,228 के लेवल को और इसके ऊपर क्लोजिंग मिलती है, तो फिर यहाँ पर हम अपसाइड के टारगेट देख सकते हैं। तो अपसाइड के यहाँ पर हमारे पास जो टारगेट होगा, यहाँ पर हमारा जो फर्स्ट टारगेट होगा यहाँ पर 17,270 का लेवल होगा। ये हमारे यहाँ पर फर्स्ट टारगेट टारगेट हो, हो सकता है। सेकंड टारगेट फिर हम यहाँ पर 17,340 के आसपास का टारगेट यहाँ पर दिखा सकता है, यानी यहाँ पर इसने जो हाई बनाया है, तो इस इन टारगेट को ध्यान रखिएगा। तो यहाँ पर जो हमारे पास टारगेट है, यहाँ पर ये हमारा फर्स्ट टारगेट होगा, सॉरी ये हमारा यहाँ पर ये हमारा फर्स्ट टारगेट होगा 17,270 के आसपास का यहाँ पर टारगेट हमें देखने को मिल सकता है। नेक्स्ट टारगेट फिर हम यहाँ पर इस लेवल तक भी देख सकते हैं अप साइड के लिए। अब यहाँ पर देखिए मार्केट अगर गैप अप ओपन हो जाता है, अगर मार्केट यहाँ पर फ्रेंड सपोज करिए मार्केट यहाँ पर अगर यहाँ पर गैप अप ओपन हो जाता है, अगर यहाँ पर गैप अप ओपन होता है फिर हमें यहाँ पर थोड़ा सा वेट करना होगा। या अगर यहाँ पर कंसोलिडेट करता है, यानी कि यहाँ पर पाँच दस मिनट यहाँ पर स्पेंड करता है, उसके बाद अगर ये ब्रेकआउट करता है अपसाइड के लिए तो फिर यहाँ पर इस लेवल तक हम टारगेट देख सकते हैं अपने अपसाइड के लिए। तो मार्केट इस तरह से भी बिहेव कर सकते हैं, यहाँ पर है उसके बाद डाउन साइड तरफ को भी मूव कर सकता है। तो यहाँ पर प्राइस एक्शन देखना बहुत ज़रूरी है। अगर यहाँ पर रेंज बनाता है, ब्रेकआउट करता है, तो इस लेवल तक ये हमारा फर्स्ट टारगेट होगा। अगर यहाँ पर प्राइस एक्शन बनाते हुए अपसाइड तरफ को मूव करता है, यानी कि इस लेवल को भी ब्रेक कर देता है और इस लेवल के ऊपर क्लोजिंग मिल जाती है, तो जो हमारे पास यहाँ पर नेक्स्ट टारगेट होगा, फिर नेक्स्ट टारगेट यहाँ पर कहीं ना कहीं seventeen thousand four hundred sorry seventeen thousand यहाँ पर फोर हंड्रेड फोर्टी के आसपास का भी टारगेट हमें देखने को मिल सकता है अपसाइड के लिए। लेकिन अगर ये नीचे की तरफ को मूव करता है तो फिर नीचे की तरफ डाउन साइड तरफ को आता है, तो ये हमारा इंपॉर्टेंट लेवल होगा। तो ये हमारा इस लेवल तक टारगेट देखने को मिल सकता है। मार्केट यहाँ पे जाके अगर ये डाउन आता है तो इस लेवल पर सपोर्ट ले सकता है। तो इन चीज़ों को फ्रेंड ध्यान रखिएगा। अगर रेंज बना के ये डाउन साइड तरफ को मूव करता है तो ये हमारा फर्स्ट टारगेट होगा। सेकंड टारगेट फिर हम यहाँ पर इस लेवल तक भी देख सकते हैं। अब यहाँ पर बात करें गैप डाउन की, तो देखिए मार्केट अगर यहाँ पर गैप डाउन ओपन हो जाता है, यानी कि इस लेवल पर कहीं पर 17,100 के आसपास ओपन होता है और ओपन होने के बाद यहाँ पर अगर फर्स्ट यहाँ पर कोई कैंडल हमें पॉजिटिव मिल जाती है, पॉजिटिव यानी कि यहाँ पर कोई हैमर कैंडल मिलती है, तो और हैमर कैंडल मिलने के बाद अगर यहाँ पर ब्रेकआउट कर रहा है अपसाइड के लिए, यानी कि मूव कर रहा है अपसाइड के लिए, तो यहाँ पर हम प्राइस एक्शन देखेंगे। उसके बाद यहाँ पर हम जो है टारगेट अपने इस लेवल तक देख सकते हैं अपसाइड के लिए। अगर यहाँ पर डाउन साइड तरफ को मूव कर रहा है तो देखिए डाउन साइड अगर ये मूव करता है तो, तो यहाँ पर कुछ टाइम स्पेंड करे, यानी कि ओपन होता है गैप डाउन, इस कुछ टाइम यहाँ पर स्पेंड करे, उसके बाद अगर ये डाउन साइड तरफ को मूव करेगा, यानी कि ये इस लेवल के नीचे निकलेगा, तब हम यहाँ पर डाउन साइड के इन लेवल तक टारगेट देख सकते हैं। अगर ये भी ब्रेक होगा तो देखिए यहाँ पर सेवनटीन थाउजेंड का लेवल है, तो इस लेवल तक भी टारगेट यहाँ पर डाउन साइड हमें देखने को मिल सकता है। तो फ्रेंड ये था मेरा एनालिसिस निफ्टी के लिए, और देखते हैं मार्केट कल कहाँ पर ओपन होगा मंडे को, किस तरह से मार्केट बिहेव कर सकता है, कितने पॉइंट से गैप अप या गैप डाउन ओपन होता है। तो फ्रेंड मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए friends good bye and thanks for watching.